प्यारे बच्चों, आज हम उसी क्रम में आगे की और बढ़ते हुए दिखाएंगे कि किसी भी संख्या का वर्गमूल एक परिमेय संख्यान नहीं है जैसे कि परिमेय संख्याएं 3, 5, 7, 11 इन संख्याओं का वर्गमूल परिमेय संख्यान नहीं होता है इसके लिए हम देखें दिखा रहे हैं कि वर्गमूल पांच एक परिमिय संख्या है इसके लिए मानेंगे हम कि माना वर्गमूल पांच एक परिमिय संख्या है परिमेर संख्या को P बटा Q के फ़र्म में लिखादा आता है तो हम लिख देंगे वर्गमूल 5 बराबर P बटा Q जहां पर P और Q पूर्णांख हैं और Q बराबर नहीं सुनिया और Q का माल एक से बड़ा है P और Q पूर्णांख हैं कैसे पूर्णांख हैं आपस में विखाद जिन नहीं है अर्थात इनका कोई भी कामन फैक्टर नहीं है एक के अलावा वर्गमूल 5 का वर्ग करेंगे तो यह बराबर हो जाएगा P बटा Q का वर्ग तो आएगा P स्कुर बटा Q स्कुर वर्गमूल 5 का वर्गमूल में वर्गमूल का चिन हट जाएगा तो 5 बराबर P स्कुर बटा Q स्कुर Q स्कुर की 5 से क्रास मल्टिप्लिकेशन हो जाएगी 5 Q स्कुर बराबर P स्कुर तो 5Q स्क्वाइर को हम लिख सकते हैं 5Q गुणा Q या अगली लाइन में 5Q बराबर P स्क्वाइर बटा Q अब यहां पर P स्क्वाइर बटा Q एक परिमे संख्या दिखा रहा है लेकिन 5 और Q ये परिमे संख्या है पांच Q गुणांक 5Q एक तो 5 से भाग हो जाएगी दूसरे एक से भाग हो जाएगी और Q से भाग हो जाएगी अर्थाथ 5Q परिमे संख्या है इस आधार aik क्यों हम यहां से कहने हैं P स्क्वाइर बटा Q एक परिमे संख्या है लेकिन हमारी कल्पना क्या थी कि P बटा Q परिम्य संख्या नहीं है तो P स्कुएर बटा Q बराबर नहीं 5 Q होगा अर्थात वर्गमूल 5 बराबर नहीं P और Q अर्थात वर्गमूल 5 परिम्य संख्या नहीं है अर्थात इसे P बटा Q के रूप में नहीं लिखा जा सकता है अब इसी क्रम में हम एक और लेते हैं कि 3 प्लस वर्गमूल 2 वर्गमूल 5 एक परिमे संख्या है इसके लिए हम मान लेते हैं कि दी गई संख्या एक परिमे संख्या है अर्थात 3 प्लस 2 वर्गमूल 5 एक पर्मिय संख्या है अगर इसको पर्मिय संख्या मानेंगे तो इसको भी हम X बटा Y के रूप में लिख देंगे जहां पर X और Y अविभाज पूर्ण आंक हैं अर्थात X और Y आपस में एक के रावा और किसी से भाग नहीं हो सकते और हर Y सुन्ने नहीं हो सकता अर्थात Y कमार एक से बढ़ा है इस क्रम में आगे और पढ़ेंगे तो दो वर्गमूल 5 बराबर X बटा Y माइनस 3 तीन जो Y और था उसको हम दाई और ले गए प्लस में था माइनस में चला गया दो वर्गमूल 5 जो इधर गुना कर रहा था ये भाग कर जाएगा 2 तो वर्गमूल 5 बराबर X बटा 2 Y माइनस 3 बटा 2 अब X बटा Y परिमे संख्या है दो परिमे संख्या है और माइनस 3 बटा 2 एक परिमे संख्या है अर्थात एक परिमे संख्या से दूसरी परिमे संख्या घटाई जा रही है तो ये परिमे संख्या प्राप्त होगी जो कि गलत है क्योंकि वर्गमूल पांच एक परिमे संख्या है जिसको हमने अभी पिछले परसन में सिद्ध किया है इसका मतलब यह हुआ कि वर्गमूल पांच एक परिमे संख्या होना चाहिए यहां से लेकिन हमारे गणित के हिसाब से वर्गमूल पांच एक अपरिमे संख्या है इस हिसाब से तीन प्लस दो वर्गमूल पांच एक परिमे संख्या हो जाएगी जो कि असकते हैं अताह तीन प्लस दो वर्गमूल पांच अपरिमे संख्या है इसी क्रम में हम और उदाहरुन ले करके दिखा सकते हैं कि एक बटा वर्गमूल दो परिमे संख्या है 7 वर्गमूल, 5 अपरिमे संख्या है 6 वर्गमूल, 2 अपरिमे संख्या है ये प्रस्चा 10 की nc kennt book की प्रसनावली 1.3 में दिये हुए है इन प्रस्चा 10 के लिए लगा करके विध्वत कॉपी मेंटेन करने उसमें लगाएंगे इस तरीके से ये 1.3 एकसरसाइज हमारी आज कम्प्लीट हो जाती है सेस अगली वाद